हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए पिछले वीडियो में हमने ये योक बनाना सीखा था बेबी फ्रॉक के लिए। ये ऊपर का चोली बनाना सीखी थी। इस पार्ट में हम इसके नीचे की घेर बनाना सीखेंगे। अगर आपके पास घेर की कोई अच्छी डिज़ाइन है तो आप उसे भी बना सकती हैं, यहाँ से स्टार्ट कर सकती हैं। और अगर आप ऐसी डिज़ाइन बनाना चाहती हैं जैसी मैं बना रही हूँ तो वीडियो को देखते रहिए, पूरा देखिएगा, स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि बीच बीच में मैं इससे जुड़ी आपको टिप्स भी बताती रहूँगी। तो देखिए यहाँ पे हमने ये ऊन जोड़ के कंप्लीट किया था, यहाँ ऊन जोड़ा था, तो यहीं पे आप जोड़ लीजिए ऊन को। जो ये ऊन है हम पिंक कलर लगाएंगे, ये बेल्ट का के जैसे हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पीछे की साइड में हम इसे इस तरह से देखिए, पहले हम एक गांठ लगा लेते हैं इसमें। देखिए ये हमने गांठ लगा लिया। गांठ लगाने के बाद ये जहाँ हमने ऊन कट किया था, ये जहाँ हमने जोड़ा है, ये देखिए जहाँ पे हमने जोड़ा है यहीं पे, यहाँ पे हम इस तरह से इसे लेंगे और इसे हम यहाँ इस तरह से बंद कर देंगे, देखिए, और इसे टाइट कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको चार चेन बनानी है, वन टू थ्री फोर। देखिए हमने चार चेन बना ली है। देखिए चार चेन बनाने के बाद हम यहाँ पे एक ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, देखिए इस तरह से। फिर उसके बाद एक दो तीन छोड़ेंगे, तीस और तीन और चार के बीच में, तीसरे और चौथे के बीच में हम पहले दो ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए वन और ये टू, टू हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाए। अब तीन चेन बनाएंगे, one two three, three chain बनाएंगे। फिर इसमें हम दो ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, देखिए वन और ये टू, देखिए इस तरह से। फिर उसके बाद दो एक, एक दो तीन स्किप करेंगे, वन टू थ्री, थ्री और फोर के बीच में दो ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, वन टू, फिर one two three, three chain और फिर इसमें दो ट्रिपल क्रोशिया, वन और ये टू, ये देखिए। तो इसी तरह से हम बनाते जाएंगे। वन टू थ्री स्किप करेंगे, थ्री और फोर के बीच में इस तरह से एक ट्रिपल क्रोशिया, फिर यहाँ पे दो ट्रिपल क्रोशिया, फिर one two three, three chain, फिर यहाँ पे दो ट्रिपल क्रोशिया, वन टू। तो इसी तरह से हम इस राउंड को कंप्लीट करेंगे। ये देखिए ये हमने पूरे राउंड में ये कंप्लीट कर लिया है। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लास्ट में मेरे पास दो डबल क्रोशिया बचे हैं। जैसे हम तीन तीन का गैप ले रहे थे, मेरे पास दो ही बचे हैं, तो कोई बात नहीं। लास्ट में आ, आपके पास या तो दो बचेंगे या तो एक बचेंगे। तो इस तरह से आप अगर चार बचते हैं, एक बचता है तो यहाँ पे दो के बाद बना लीजिए और इसे अपने हिसाब से एडजस्ट कर लीजिए। अब देखिए यहाँ पे दो डबल क्रोशिया हमने बना रखा था ट्रिपल क्रोशिया, तो इसमें आप दो ट्रिपल क्रोशिया और बनाएंगे इस तरह से।
देखिए अब फिर यहाँ पे वन चैन बनाएंगे और जो यहाँ पे फोर्थ चैन है, फोर्थ वाली जो चैन है, इसमें हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए ये इस तरह से ये हमारा लूप बन गया। ये देखिए अब फिर से यहाँ पे देखिए इसके बीच में से ऐसे लेंगे, सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर one two three four, four chain और फिर एक डबल क्रोशिया, क्योंकि अभी तीन लाइन हमें इसी तरह से बनानी है। देखिए जो ये रो मैं आपको बताती हूँ, फिर उसके बाद वाली रो आपको खुद बनानी है। देखिए हमने यहाँ पे जोड़ा, फिर यहाँ पे एक नीचे से लूप लेके सिंगल क्रोशिया बनाया, चार चेन बनाया, एक डबल क्रोशिया, और फिर नेक्स्ट लूप में यहाँ पे आपको दो डबल क्रोशिया बनाना है, ट्रिपल क्रोशिया बनाना है। देखिए वन टू, टू बनाया, फिर one two three, three chain और फिर इसमें हम ये वन और ये टू, देखिए इस तरह से बनाएंगे। फिर नेक्स्ट में हम दो डबल क्रोशिया ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए वन टू। फ्रेंड्स अगर आप छोटे बच्चों का बना रहे हैं तो मैं आपको कहूंगी कि आप डबल क्रोशिया बनाइए, क्योंकि बड़े बच्चे का है और ट्रिपल क्रोशिया बनाने से जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, इसलिए मैं ट्रिपल क्रोशिया बना रही हूँ। और आप चाहें तो इसकी जगह डबल क्रोशिया भी बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे one two three, three chain और फिर इसमें दो ट्रिपल क्रोशिया, वन टू, फिर उसके बाद इसमें one two, one two three, three chain और फिर दो ट्रिपल क्रोशिया। तो ऐसे ही हमें तीन लाइन बना लेनी है। तो देखिए एक लाइन तो हमने बना ली है, बेस रो बना ली, सेकंड बना ली, थर्ड रो भी हम बना लेंगे। उसके बाद फिर मैं आपको डिजाइन बताती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने one two three, three line बना ली है और हम थर्ड रो के लास्ट में है। देखिए यहाँ पे हमें फिर से, यहाँ हमने दो डबल ट्रिपल क्रोशिया बनाए थे, यहाँ पे हम दो ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे, वन और ये टू, टू बनाए। फिर इसके बाद हम यहाँ पे एक चेन बनाएंगे और एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए वन टू थ्री फोर, तो जो फोर्थ वाली चेन है, चौथी चेन है, उसमें हम एक डबल क्रोशिया बना लेंगे। तो जोड़ना आपको इसी तरह से है। अब देखिए फिर से, अब यहाँ से क्या है, यहाँ पे हमने चार चार ट्रिपल क्रोशिया की रो बनाई थी, अब हम यहाँ पे छः छः ट्रिपल क्रोशिया की रो बनाएंगे। इस तरह से लूप को लेंगे, एक सिंगल क्रोशिया, फिर वन टू थ्री फोर, चार चैन, अब दो ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए वन और ये टू, दो ट्रिपल क्रोशिया बनाए। अब नेक्स्ट में हम पहले तीन ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए वन, वन के बाद टू, टू के बाद थ्री, थ्री डबल क्रोशिया बनाया, फिर तीन चैन बनाएंगे, one two two three, three chain, और फिर वापस से इस पे हम वन टू और ये थ्री, ये देखिए तीन हमने ट्रिपल क्रोशिया बनाया। देखिए छह ट्रिपल क्रोशिया हो गया। फिर वापस से नेक्स्ट में हम थ्री ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए वन टू और ये थ्री। देखिए तीन ट्रिपल क्रोशिया हमने बनाया, फिर वन टू थ्री तीन चेन बनाएंगे, फिर वापस से देखिए वन टू और ये थ्री। तो इस तरह से अब ये हम फिर तीन लाइन इससे बनाएंगे, तीन लाइन हम ऐसी बनाएंगे छह ट्रिपल क्रोशिया की। देखिए फिर उसके बाद तीन लाइन हम आठ ट्रिपल क्रोशिया की बनाएंगे, चार चार, चार ट्रिपल क्रोशिया, तीन चेन, चार ट्रिपल क्रोशिया। फिर उसके बाद की तीन लाइन हम पांच पांच ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, दस ट्रिपल क्रोशिया, पांच ट्रिपल क्रोशिया, तीन चेन, पांच। तो इस तरह से हमें जितनी लंबी आपको ये फ्रॉक की घेर चाहिए, देखिए ये दो इंच है, हमने ये तीन लाइन में दो इंच बनाया है। तो चूंकि ये तीन साल की बेबी के लिए है तो हमें इसे थोड़ा सा लंबा बनाना होगा। तो मैं अभी घेर कंप्लीट करके फिर आपको बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स ये मैंने बना लिया है और यहाँ पे टोटल मैंने जो है बारह लाइनें बनाई है, ट्वेल्व लाइन्स बनाई है। वन, ये तीन लाइन मैंने one two three four triple crochet की बनाई, चार ट्रिपल क्रोशिया की, फिर एक दो तीन ये मैंने छह ट्रिपल क्रोशिया की बनाई है, six triple crochet, one two three ये तीन लाइन मैंने आठ ट्रिपल क्रोशिया की बनाई है, एट, और फिर ये वन टू थ्री मैंने दस दस ट्रिपल क्रोशिया की बनाई है। तो टोटल मैंने यहाँ पे बारह लाइनें बना ली हैं। और जितना लंबा चाहिए यहाँ से देखिए, यहाँ से, यहाँ से यहाँ तक की जो इसकी लंबाई है वो दस इंच है। ये मैंने दस इंच लंबा बुन लिया है। अब ये जितना हमें घेर चाहिए, और देखिए ये ऊपर जो चोली है, चोली की लंबाई हमारी आठ इंच है, तो यानी कि अठारह इंच लंबी तैयार हो गई। अभी हमें नीचे जो है इसके एक लाइन इस कलर की लेस टाइप में बनाना है, तो वो हम बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने ऊन को जोड़ के कट कर दिया है। अब हम यहाँ पे ग्रीन कलर का ऊन जोड़ेंगे। देखिए लेस बनाने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमने दस ट्रिपल क्रोशिया की रो बनाई है, इसमें हम जो सेंटर है उसे तीन ट्रिपल क्रोशिया पहले यहाँ पे हम ऊन को जोड़ेंगे। देखिए एक दो और ये तीसरा, दूसरे और तीसरे के बीच में यहाँ पे हम ऊन को जोड़ लेंगे। तो आप चाहे जैसे जोड़ सकते हैं, मैं यहाँ पे इसे गांठ लगा देती हूँ इस तरह से। ये देखिए यहाँ पे मैंने गांठ लगा दी है। अब यहाँ पे हम इस तरह से इसे लूप को लेंगे और एक चैन बना लेंगे। अब ये जो बीच वाला हिस्सा है इसमें हम दस ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। One two three four five six seven eight nine और ये टेन। ये देखिए, ये हमने दस ट्रिपल क्रोशे बना लिए। आपको वर्क अपना लूज रखना है। दस ट्रिपल क्रोशे बनाने के बाद देखिए one two three three skip करेंगे। थ्री और फोर के बीच में हम फिर एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। फिर यहाँ पे हम तीन चेन बनाएंगे, वन टू थ्री, तीन चेन बनाएंगे और फिर यहाँ पे वन टू स्किप करेंगे, नेक्स्ट फ्लावर में टू स्किप करेंगे और यहाँ पे हम इसे सिंगल क्रोशे से ऐड कर देंगे। ये देखिए, और फिर वापस से इसके बीच में यहाँ पे दस ट्रिपल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए इस तरह से one two three four five six seven eight eight nine और ये टेन। ये हमने दस ट्रिपल क्रोशे बना लिए। और फिर यहाँ पे देखिए वन टू थ्री स्किप करेंगे, तीन और चार के बीच में हम यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। फिर यहाँ पे one two three, three chain बनाएंगे। फिर यहाँ पे दो, दो डबल क्रोशिया नेक्स्ट में स्किप करेंगे, फिर यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और ऐसे ही हम पूरी फ्रॉक में नीचे बना लेंगे। इसे बना लेते हैं। देखिए ये हमने रो कंप्लीट कर ली है और हम लास्ट में आ गए हैं। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे हम one two three, three chain बनाएंगे और फिर जो ये हमारा फर्स्ट चेन है इसमें हम इस तरह से इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। अब देखिए फर्स्ट और सेकंड के बीच में यहाँ पे हम इस तरह से एक स्लिप स्टिच बनाएंगे और यहाँ पे हम पफ बनाएंगे। देखिए लंबा कर लेंगे धागा, फिर वन बार लूप लेंगे, one two three four five, पांच बार लूप लेंगे, फिर इसे हम बंद कर देंगे। फिर यहाँ पे वन टू, टू चेन, देखिए यहाँ दो चेन बनाने के बाद फिर नेक्स्ट में हम यहाँ पे पफ बनाएंगे इसी तरह से। देखिए one two three four five, five बार लिया, इसे हमने बंद किया। फिर वन टू चेन, फिर नेक्स्ट में one two three, three four और ये फाइव, पांच बार लिया। फिर देखिए पहले ऐसे बंद करेंगे, फिर हम इसे ऐसे बंद करेंगे। अब दो चेन बनाएंगे, वन टू, फिर नेक्स्ट में बना लेंगे। तो ऐसे हम पूरे इस राउंड में पफ बना लेते हैं पांच। तो यहाँ से यहाँ तक हम पफ बनाते हुए आते हैं पहले। ये देखिए ये हमने total one two three four five six seven eight nine, नौ हमने पफ स्टिच बना लिए हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको यहाँ से फिर यहाँ से स्टार्ट करना है। देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच, पाँच बार लिया, फिर इसे हमने बंद किया। ये देखिए इस तरह से। तो इसी तरह से आपको अब ये फिर यहाँ पे दो चेन बनाना है, इसी तरह से कंप्लीट करना है। फिर इसमें पफ बनाएंगे वन टू थ्री फोर फाइव, पांच बार लूप लेंगे, इस तरह से बंद करेंगे, फिर दो चैन, फिर वापस से देखिए इसी तरह से जैसे हमने इसको बनाया है वैसे ही हम पूरे राउंड में बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमने राउंड कंप्लीट कर लिया है। अब हम लास्ट में हैं, तो यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, जो पहला पफ हमने बनाया था उसके हेड में इसे हम यहाँ पे इस तरह से स्लिप स्टिच सेट करेंगे, फिर इस तरह से ऊन को निकालेंगे और इस ऊन को यहाँ पे हमें कट करना है। तो ऊन थोड़ा बड़ा लेंगे हम, देखिए इस तरह से थोड़ा सा बड़ा ऊन लेंगे। अब इसे आपको पीछे हाइड करना है, तो देखिए इस तरह से इसके बीच में आप ये ऊन आप इस तरह से निकाल दीजिए। देखिए ये हम इसे इस तरह से लेंगे और ये जो है यहाँ पे कट कर देंगे। तो देखिए लाइन हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हमें बाजू बनानी है। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक बाजू बना रखी है। तो चूंकि फ्रेंड्स ये फ्रॉक बड़ी है तो मोबाइल में अभी कैप्चर नहीं हो रही है, मैं इसे पूरा बना के आपको बताती हूँ। सबसे पहले हम बाजू बना लेते हैं। तो बाजू बनाने क्या करना है, देखिए जहाँ पे हमने ये आर्म होल जोड़ा था, देख सकते हैं जो इंक्रीजिंग पॉइंट यहाँ पे यहाँ पे एक ही डबल क्रोशिया बना था, इसके अंदर हमें इसे जोड़ना है ऊन को। देखिए इस तरह से ऊन को आप इस तरह से निकाल लीजिए, इसे हम यहाँ बांध देते हैं। ये देखिए यहाँ हमने बांध दिया। अब इसके बीच में देखिए, इसके बीच में यहाँ, यहाँ दोनों इंक्रीजिंग पॉइंट के बीच में यहाँ से हम इस तरह से क्रोशिया को लेंगे इस तरह से, वन टू थ्री, थ्री चैन और तीन डबल क्रोशिया, वन टू और ये थ्री। ये हमने तीन डबल क्रोशिया बना लिया। अब इसे हम पॉपकॉर्न बनाएंगे। जो थर्ड वाली चेन है इसमें हम इस तरह से इसे खींच लेंगे। फिर यहाँ पे दो चेन लेंगे। अब देखिए यहाँ पे ये जो स्पेस है, जो, जो ये हमारा क्लस्टर था उसके जस्ट बगल में यहाँ पे, यहाँ पे फिर चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए वन टू थ्री फोर, ये हमने चार डबल क्रोशिया बनाया। पहले वाले डबल क्रोशिया में क्रोशिया इंसर्ट करेंगे और इसको हम इस तरह से खींच के बंद करेंगे, दो चैन बनाएंगे। अब यहाँ पे वन टू थ्री स्किप करेंगे। देखिए वन टू थ्री, तीसरे और चौथे के बीच में चार डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक दो तीन और ये चार, चार बनाए। फिर पहले वाले में इस तरह से क्रोशिया डाल के इसे खींच लेंगे, बंद करेंगे, फिर दो चैन बनाएंगे, फिर एक दो तीन स्किप करेंगे, तीसरे चौथे में चार डबल क्रोशिया। तो ऐसे ही पॉपकॉर्न बनाते हुए हम रो कंप्लीट करेंगे। पूरी बाजू में हम इसी तरह से बना लेंगे। तो ये राउंड हम कंप्लीट करते हैं।
ये देखिए, ये मैंने राउंड कंप्लीट कर लिया और ये लास्ट वाला पॉपकॉर्न बना के देखिए क्लस्टर के जस्ट पहले बनाया हुआ है। तो यहाँ पे मैंने दो चेन बना ली है। अब ये जो ये जो ये हमारा फर्स्ट वाला पॉपकॉर्न है, इसके हेड में इस तरह से हम इसे स्लिप स्टिच से ऐड करके इस तरह धागा बढ़ाएंगे और इसे कट कर देंगे। अब इसे हम पीछे की साइड इसे हाइड कर देंगे इस तरह से। अब ये जो एक्स्ट्रा ऊन है यहाँ पे इन सबको कट कर देंगे। अब देखिए फ्रेंड्स, ये फ्रॉक तो हमारी कंप्लीट हो गई, मगर ये कुछ सूना सूना सा लग रहा है। तो मैं यहाँ पे ये एक फ्लावर यहाँ पे लगाने वाली हूँ, ये इस तरह से। तो ये मैंने फ्लावर बनाया हुआ है, अगर आपको सीखना होगा तो कमेंट में लिख के बताइएगा। अगर मुझे अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा तो मैं फ्लावर बनाना आपको ज़रूर बताऊंगी। तो देखिए इसे हमें यहाँ पे टाँक देना है, ये धागा छोड़ रखा है तो मैं टाँक देती हूँ इसे। ये देखिए, ये मैंने फूल लगा लिया। अब मैं इसका फुल लुक आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये है इसका फुल लुक, देख सकते हैं बहुत ही प्यारी और बहुत ही खूबसूरत सी फ्रॉक है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये फ्रॉक पसंद आएगी और बनाने में तो बहुत आसान है ये। तो अगर आप इसे बनाएं तो मुझे उसकी फ़ोटो मेरे इंस्टाग्राम पे ज़रूर भेजें और आप चाहें तो इसे मेरे फेसबुक पेज पे भी भेज सकते हैं, दोनों मेरी शैली के नाम से हैं। तो कैसी लगी आपको ये फ्रॉक, कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को और एक बार मेरे चैनल पर विजिट ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching, bye bye.